नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube चैनल पर। वैदिक पंचांग के अनुसार वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि की शुरुआत 10 मई को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर होगी। तृतीया तिथि का समापन 11 मई 2024 को सुबह दो बजकर पचास मिनट पर होगी। अक्षय तृतीया के दिन गंगा जल से पूजा स्थान को पवित्र कर लें। उसके बाद एक चौकी पर लाल या पीला वस्त्र बिछाकर माता लक्ष्मी, गणेश जी, कुबेर जी की मूर्ति व तस्वीर स्थापित कर दें। वहां पर सोना, चांदी या जौ को रखें। सबसे पहले गणेश जी की पूजा करें। उनको अक्षत, सिंदूर, चंदन, दुर्वा, पान, सुपारी, नारियल, धूप, दीप, फूल, फल, मोदक आदि अर्पित करें। माँ लक्ष्मी को सफ़ेद कमल के फूल और गुलाब के फूल अर्पित करें। इसके बाद खीर का भोग लगाएं। मान्यता है कि इससे धन की प्राप्ति होती है और सुख समृद्धि बनी रहती है। अक्षय तृतीया पर आर्थिक समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए माँ लक्ष्मी को केसर और हल्दी अर्पित करें। इसके बाद दिए गए मंत्रों का श्रद्धापूर्वक जाप करें। मंत्र स्क्रीन पर दिया जा रहा है, आप इसको पढ़कर इसका जाप करें।
महालक्ष्मी मंत्र। ओम श्रीं क्लीं महालक्ष्मी महालक्ष्मी एहि सर्व सौभाग्यम देहि मे स्वाहा। धन प्राप्ति कुबेर मंत्र। ओम श्रीं ओम ह्रीं श्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः।
श्रद्धापूर्वक पूजा पाठ और मंत्रों के जाप के बाद इस दिन ब्राह्मणों को भोजन जरूर कराएं, उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। साथ ही फल, फूल, बर्तन, वस्त्र, गौ, भूमि, जल से भरे घड़े, कुल्हड़, पंखे, खड़ाऊं, चावल, नमक, घी, खजूर, चीनी, साग आदि का दान पुण्यकारी माना जाता है। पूरे नियम और विधि विधान से अगर आपने ये सब कार्य किए तो आपको माँ लक्ष्मी और भगवान कुबेर का आशीर्वाद जरूर प्राप्त होगा। अक्षय तृतीया के दिन जो भी आप पुण्य कर्म करते हैं उससे अर्जित पुण्य का कभी क्षय नहीं होता, वह हमेशा आपके साथ मौजूद होता है, उसमें कभी कमी नहीं होती। कहा जाता है कि अक्षय तृतीया पर जो लोग पाप कर्म करते हैं उनका फल भी पूरे जीवन साथ ही चलता है, क्योंकि वह भी अक्षय रहता है। इसलिए अक्षय तृतीया पर कोई भी गलत कार्य नहीं करना चाहिए।